हेलो फ्रेंड्स मैं संदीप तिवारी पंकज आप सभी का बहुत दो स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल अवद कंप्पुटर ग्यान में दोस्तों आज के इस टूटूरियल में हम आपको रेफरेंस टैब के अंतरगर टेवल आफ कांटेंट के बारे मताएंगे पिछले टूटूरियल में हमने आपको पेज लेयाउट टैब में पेज बैग्राउंड टापिक कबर कराया था अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उपर आई बटन पर क्लिक करके पेज बैग्राउंड सेक्शन को कबर कर सकते हैं तो चलिए आज के इस टूटूरियल में हम टेबल आफ कांटेंट के बारे में जानते हैं सबसे पहले हम MS Word को ओपन कर लेते हैं यहां पे हमारा MS Word ओपन है और जैसा कि अगर आप देखें तो यहां पे यह रिफरेंज टैब है और इसी टैब का अंतरगत आज हमको जानना है टीवल आफ कांटेंट टीवल आफ कांटेंट दोस्तों क्या होता है यह आपके बुक में आपने देखा होगा विसे सूची जो होती है वही टेबल आफ कांटेंट होता है जहां पे आपके बुक में जो भी आपका टापिक होता है जो भी आपका हेडिंग होता है जो भी आपका लेशन होता है वो आपको टेबल आफ कांटेंट में दिखा जाता है कि यह हेडिंग ये आपका lesson किस number page पर मिलेगा, तो इसी को table of content कहा जाता है, जिसको हम index menu भी कहते हैं, विसे सूची भी कहते हैं, तो इसे हम कैसे बनाते हैं, चलिए जानते हैं, table of content बनाने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना होगा, सबसे पहले हमें, हमारी जो heading है, जो हमारा topic है, उसको हम पहले heading में करेंगे, उसके बाद हमारा table of content बनेगा, अब ये अगर आप देखें, तो ये जो हमारी heading है, ये हमारा normal है, यानि normal text की तरह लिखा है, अगर यहाँ पहले देखें, तो ये हमारा normal ही select है, हम इसको सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम select करेंगे, और इसको हम heading 1 या heading 2 बनाएंगे, तो हम इसको कर लेते heading 1, heading 1 का मतलब हुआ, जो आपकी main heading है, वो heading 1 में होगी, जो आपकी दूसरी heading, यानि आपका sub heading है, उसको आप heading 2 में कर सकते हैं, तो यहाँ पर हमने heading 1 में कर दिया है, ऐसे ही हम और भी आगे select कर लेते हैं, इसको भी हम heading 1 कर देते हैं, इसको चलिए हम heading 2 में कर देते हैं, यह हमारा demo है, हम क्यों आपको समझाने के लिए बता रहे हैं, heading 1, heading 2, आप अपने हिसाब से जैसा आपका text हो, जैसे आपकी heading हो, आप अपने हिसाब से उसमें heading 1, heading 2 कर सकते हैं, इसको हम heading 1 ही कर देते हैं, यहाँ पर हम इसे heading 2 कर देंगे, इसको भी हम heading 2 में कर देते हैं, ऐसे हम पहले heading बनाएंगे, इसको हम heading 1 में कर देते हैं, इससे हम heading 1 कर देते हैं इसको हम heading 2 कर देते हैं हम इससे heading 1 में कर देते हैं इस तरह से आप heading 1, heading 2, heading 3 जैसा आपको करना हो ऐसा आप कर सकते हैं heading 3 में हम कर दिए जैसे जैसे हम heading लेते जाएंगे वैसे यहाँ पे heading बलती जाएगे आपकी हम यहाँ पे heading 4 कर दिये इसको इसको भी heading 4 कर दिये इस तरह से हम और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम एक heading यह भी ले लेते हैं mouse और इसको कर देते है heading 2 में तो दोस्तों यह सारी heading हो चुकी है अब हम चलें आगे बढ़ें हम joystick को भी ले लेते हैं scanner को भी ले लेते हैं अब दोस्तों को क्या करना है हमको चले आना है reference tab पे और table of content पे click करने से पहले हम उपर का एक page खाली कर लेते हैं जिससे आपने देखा होगा जो table of content होता है वो एक single page में आपका पहले सबसे उपर तो ऐसे cover page ही होता है उसके बाद आपका table of content आता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे इस page को खाली कर लेंगे control के साथ enter दभाएंगे तो हमारा पहला पेज़ खाली हो जाएगा अब हम क्या करेंगे यहां पे हमको table of content इंसल कराना है table of content पे click करेंगे और यहां पे छाहे इस पर click कर लिजिए यह आप insert table of content पर click कर दीजिए और okay करेंगे तो आप देखें यहां पे हमारा जो table of content वह आ चुका है हमारा table of content बन चुका है और यहां पे अगर आप देखेंगे तो यहां पे page नंबर भी है कि यह heading आपकी किस number page पर है यह आप यहां देख सकते हैं जिस heading पर आपको जानना हो जिस heading को पढ़ना हो आपको क्या करना है control के साथ click करना है आप माले generation आप computer को पढ़ना चाहते है control के साथ click करिए आप directly वहाँ पर पहुंच जाएंगे आप definition आप computer पे जाना चाहते हैं control के साथ click करिए definition आप computer पे पहुंच जाएंगे तो यह हमारा index menu होता है यह इससे हमको आसानी होती है देखने में कि हम किस page पे हमको क्या पढ़ना है हम यही से देखकर और उस number page पे पहुंच जाते हैं अगर printed book है तो वहाँ पे हम heading को देखकर और उस number page पे जाते हैं पढ़ते हैं और यहाँ अगर आपका जो soft copy है यहाँ पे हम directly वहाँ पे click करके पहुंच सकते हैं अब इसमें अगर आपको कोई test जोड़ना हुआ जैसे कि हम मान लिजे इससे बीच में हमको कोई heading और insert करानी है जैसे कि यह fan है इसको हमको insert कराना है तो हम इसको select कर लिए और edit test करेंगे label 1, label 2 किसी तोई तरह से तो यह भी हमारा यहाँ पे insert हो गया अब यहाँ पे component of motherboard अगर आप देखें तो यहाँ पे component of motherboard है लेकिन उसके आगे update नहीं हुआ है तो update करने के लिए हमको क्या करना होगा दोस्तों हमको update table पे click करना है आप देखेंगे table आप content की नीचे update entire table पे click करेंगे और देखी वो भी heading यहाँ पे add हो चुकी है तो इस तरह से आपको बीच में अगर कोई चीज जोड़ना है तो आप बीच में भी जोड़ सकते है edit test के दोरा edit test पे click करेंगे तो वो जो है वहाँ पे add हो जाएगा heading के रूप में और उसके बाद आपको update table पे click करना है आपका जो table है वो भी आपका update हो जाएगा यानि आपका जो index menu अब इसे सूची है वो भी update हो जाएगे ऐसे हमें एक और करके दिखाते हैं आपको जिससे यहाँ पे बीच में ही हम देखते हैं यहाँ पे last में नहीं करेंगे हम हम right button left button को यहाँ पे जोड़ना चाहा है mouse में हम इसको select कर लिए और edit test पे click किए level 2 या level 3 में, level 2 में हम इसल कराते हैं यह हमारे हो गया और अगर हम उपर जाएं तो यहाँ पे अभी हमारा update नहीं हुआ है हम चलिए क्या गरते हैं update table क्लिक करते हैं और update in dial table पे click करेंगे okay करेंगे, देखिए यहाँ पे mouse में right button वाला भी आ गया तो इस तरह से आप जो है table of content बना सकते हैं, index menu बना सकते हैं बहुत ही simple है, बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं उसके बाद आपको reference tab में आना है, table of content पे आना है और अपना page जहां पे आप इसको चाहते हैं वहां पे अपना cursor रखिए पहले page पर और किसी एक पर click कर दिजिए या insert table पे click कर दिजिए insert हो जाएगा आपको नहीं चाहिए हटाना है तो आप table of content पे click कर दिजिए लेकिन उसके पहले हमारा cursor जो है वो table of content पे होना चाहिए और यहां पे आके हम remove table content पे click करेंगे तो remove हो जाएगा हम पुना इस पे click करें इंसल टेबल आप content पे click करें तो यह आभी जाएगा तो दोस्तों आज के इस टुटूरियल में इतना ही मिलते हैं नए टुटूरियल में तब तक के लिए जैहिन जैवारत